Hello students, here we are with our CopyWork of maths from class second. Today we will do subtraction. So take out your maths book, maths copy and pencil. ठीक है, तो बच्चों आज हम अपना मैथ्स में CopyWork करेंगे जो है Subtraction। ठीक है, तो इससे पहले मैंने आपको एडिशन करा लिए थे और अब हम करेंगे Subtraction। ठीक है, तो अपनी फेयर कॉपी ओपन करिए और पेंसिल निकालिए। ठीक है, तो एडिशन में क्या होता था, चीज़ें जुड़ती थी। जैसे आपके पास टू टॉफ़ीज़ हैं, टू और आ गई, जैसे ये टू टॉफ़ीज़ हैं, टू और आ गई, तो आपके पास टोटल टॉफ़ीज़ कितनी हो गई, वन टू थ्री फोर। तो एडिशन में क्या होता है, चीज़ें जुड़ती हैं। इसी तरह Subtraction में क्या होता है, चीज़ें घटती हैं। ठीक है, जैसे आपके पास फोर टॉफ़ीज़ थी और आपने टू खा ली हैं, तो आपके पास कितनी लेफ्ट हैं, तो लेफ्ट जब हमें जानना होता है तो हम क्या करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं, चीज़ों को घटाते हैं। ठीक है, जैसे आपके पास फोर टॉफ़ीज़ थी, आपने टू खा ली उसमें से, तो टू हमने बंद कर दी, तो आपके पास कितनी बची अब, वन टू। ठीक है, तो अभी हम करेंगे इसको। So take out your fair copy, let's start. Now S U B T R A C T I O N subtraction, और हमारा Subtraction का मार्क है ये। ठीक है, ये हमारा क्या है, Subtraction का मार्क है। नाउ वन नंबर आपका एट फोर, तो देखो अब आपके पास कितनी टॉफ़ीज़ है, फोर टॉफ़ीज़ है। ठीक है, उसमें से आप थ्री खा लेते हैं, तो देखो फोर टॉ फोर टॉफ़ीज़ हैं, तो हमने फिंगर्स खड़ी करी। देखिए ये आपकी टॉफ़ीज़ है, मान लीजिए वन टू थ्री फोर, अब आप उसमें से थ्री खा लेते हैं, तो वन टू थ्री हमने डाउन कर ली। अब आपके पास कितनी बची, ओनली वन। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, वन। इसी तरह से आपके पास एट टॉफ़ीज़ हैं, आप उसमें से सेवन खा लेते हैं, तो एट टॉफ़ीज़ यानी पहले एट फिंगर खड़ी करिए, one two three four five six seven eight, eight toffees है, उसमें से आप सेवन खा ले रहे हैं, one two three four five six seven, तो आपके पास कितनी बच रही है, ओनली वन। तो यहाँ पर लिखिए one. Now second number five five three four. Now five minus four. अब आपके पास फाइव टॉफ़ीज़ थी, देखिए फाइव टॉफ़ीज़ आपके पास थी, आपने उसमें से फोर खा ली, तो आप कितनी फिंगर खड़ी करेंगे, देखिए पहले आप फाइव फिंगर खड़ी करिए, वन टू थ्री फोर फाइव। अब आप इसमें से, आपने इसमें से फोर टॉफ़ीज़ खा ली, वन टू थ्री फोर, तो हमने फोर फिंगर क्या कर ली, बंद कर ली। अब आपके पास कितनी टॉफ़ी बची, ओनली वन। तो so will write here one.
नेक्स्ट है फाइव माइनस थ्री। अब आपके पास कितनी टॉफ़ीज़ थी? देखिए फाइव टॉफ़ीज़ थी और आपने थ्री खा ली इसमें से, तो आप कितनी फिंगर खड़ी करेंगे पहले? फाइव। तो देखिए काउंट करिए one two three four five, उसमें से आपने थ्री टॉफ़ीज़ खा ली, वन टू थ्री, तो अब आपके पास कितनी बच रही हैं? One two. So will write here two. Now three number आपके पास है eight nine minus four three. अब आपने देखो नाइन टॉफ़ीज़ थी आपके पास, ठीक है, आपके पास कितनी टॉफ़ीज़ थी यहाँ पर? नाइन टॉफ़ीज़ हैं और आपने उसमें से ये नाइन टॉफ़ीज़ हैं, ठीक है, और आपने थ्री टॉफ़ीज़ जो हैं उसमें से खा ली हैं, तो आपके पास कितनी टॉफ़ीज़ है? पहले नाइन टॉफ़ीज़ है ना, तो आप नाइन फिंगर, तो देखो एक मेथड और है आपके पास, आप अगर फिंगर नहीं खड़ा करने खड़ी करना चाहते तो आपके पास नाइन टॉफ़ीज़ थी, आपने थ्री खा ली। अब आप थ्री आपने खा ली तो थ्री के बाद आप नाइन तक काउंट करना स्टार्ट करिए, ठीक है। यानी आपने जितनी टॉफ़ी खा ली है और जितनी टोटल टॉफ़ीज़ आपके पास थी, तो आप उस टॉ जितनी आपने खा ली है उससे आगे से लेकर आप नाइन तक काउंट करिए। तो थ्री आपने खा ली है तो थ्री के बाद हमारा क्या आता है? फोर। तो four five six seven eight nine, ठीक है। तो हमने नाइन तक गिन ली, तो हम अब अब इन फिंगर्स को काउंट करिए, टोटल कितनी फिंगर्स है? One two three four five six. तो नाइन में से माइनस थ्री होगा तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पर? सिक्स। अगर आप इसे वैसे भी करते, जैसे मैंने आपको अभी बताया था फिंगर करके, जैसे अगर आप करते तो आप पहले टेन फिंग नाइन फिंगर्स खड़ी करिए। देखिए one two three four five six seven eight nine, ठीक है, नाइन फिंगर्स ये खड़ी कर ली। इसमें से आपने थ्री टॉफ़ीज़ खा ली तो थ्री फिंगर्स बंद कर दीजिए, वन टू थ्री, थ्री हमने काउंट करके बंद कर दी। अब हमारे पास टोटल कितनी फिंगर कितनी टॉफ़ीज़ बची है? देखिए one two three four five six, ठीक है। तो ऐसे भी सिक्स आया और उस तरह से उस मेथड से भी कर सकते हैं। तो वो मेथड कैसा है, जैस जितनी आपने टॉफ़ीज़ खा ली हैं उस टॉफ़ी के आगे से काउंट कर लीजिए और जितनी आपके पास टोटल टॉफ़ीज़ है वहाँ तक काउंट करिए। तो देखो आपने थ्री टॉफ़ीज़ खाई तो आप थ्री के बाद काउंट करिए नाइन तक, तो थ्री के बाद हमारा आता है four five six seven eight nine, और उतनी फिंगर आप खड़ी भी करते जाइए। तो आपके पास अब टोटल कितने हो गए? One two three four five six. तो आपने क्या लिखा है यहाँ पर? सिक्स। फिर आपका एट माइनस फोर, तो फिर इसको हम और वैसे ही करेंगे। देखो एट टॉफ़ीज़ थी, आपने उसमें से फोर आपने खा ली, तो आप किससे आप आ, किसके आगे से काउंट करना स्टार्ट करेंगे और कहाँ तक करेंगे?
फोर के बाद आपने फोर टॉफ़ीज़ खा ली ना तो फोर के बाद आप काउंट करना स्टार्ट करेंगे एट तक। तो फोर के बाद हमारा क्या आता है? फाइव, सिक्स, सेवन, एट, ठीक है। तो हमारी कितनी फिंगर्स का होगी अब? तो अब हमारे, हमने काउंट करके जितनी फिंगर्स हमने खड़ी करी है उन फिंगर्स को हम काउंट करेंगे। देखो वन टू थ्री फोर, तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पर? फोर, ठीक है। तो आपके पास एट टॉफ़ीज़ थी, आपने फोर खा ली, तो आपने कहाँ से काउंट करना स्टार्ट करा? फोर के बाद काउंट करना स्टार्ट करा, कहाँ तक? एट तक। तो फोर के बाद आपका क्या आता है? फाइव सिक्स सेवन एट, ठीक है। तो हमने टोट फोर फिंगर, तो हमारी कितने फोर फिंगर्स खड़ी हो गई, कितनी हो गई है काउंट करिए इन्हें, one one two three four. तो आपने क्या लिखा है यहाँ पर? फोर, ठीक है। अगर आप इसको वैसे भी करना चाहें तो फोर फिंगर्स खड़ी करिए, देखिए one two three four five six seven eight, इसमें से आपने फोर टॉफीज़ खा ली तो फोर फिंगर्स बंद कर दीजिए, वन टू थ्री फोर। अब आपके पास कितनी फिंगर बची? वन टू थ्री फोर, तो आपने लिखते हैं यहाँ पर फोर। नेक्स्ट है, अब देखिए अब आपके पास कितनी टॉफ़ीज़ थी? नाइन। अब आपने कितनी खा ली उसमें से? टू, तो टू आपने खा ली है, ठीक है। तो टू यानी फिर हम इसको वैसे ही करेंगे, देखो टू के बाद आप काउंट करना स्टार्ट करेंगे कहाँ तक? नाइन तक। आपके पास टोटल टॉफ़ीज़ जितनी थी और जितनी आपने खा ली है उसके बाद से आप उसके अगले नंबर से आप काउंट करना स्टार्ट करेंगे टोटल टॉफ़ीज़ के नंबर तक। तो हमारी टोटल टॉफ़ीज़ है नाइन और हमने खा ली है टू, तो टू के बाद हम काउंट करना स्टार्ट करेंगे। तो टू के बाद हमारा क्या आता है? Three four five six seven eight nine. अब हमारी टोटल टॉफ़ीज़ कितनी हो, अब हमारे पास कितनी बची देखिए काउंट करिए इतनी फिंगर्स को, one two three four five six seven. तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पर? सेवन। और अगर आप चाहें तो इसको वैसे भी कर सकते हैं, देखो वन नाइन फिंगर्स खड़ी करिए, one two three four five six seven eight nine, nine fingers ये हैं, इसमें से आपने टू टॉफ़ीज़ खा लिए तो टू फिंगर्स बंद कर दीजिए। तो वन टू हमने बंद कर दी, तो अब आपके पास कितनी बची काउंट करिए, one two three four five six seven. तो हमने क्या लिखते हैं यहाँ पर? सेवन, ठीक है। नेक्स्ट है आपका एट माइनस थ्री। और आपके पास कितनी टॉफ़ीज़ थी देखिए, एट टॉफ़ीज़ थी और आपने उसमें से कितनी टॉफ़ीज़ खा ली हैं? थ्री टॉफ़ीज़ खा ली हैं। तो आप कैसे करेंगे देखिए, क्या करेंगे अब आप, आप उसी मेथड से करिए। देखिए थ्री के बाद आप काउंट करना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि आपने कितनी टॉफ़ीज़ खा ली हैं, थ्री टॉफ़ीज़ खा ली हैं, तो थ्री के बाद काउंट करिए। थ्री के बाद क्या आता है हमारा फोर, तो वहाँ से हम काउंट करना स्टार्ट करेंगे एट तक। हमारे पास टोटल टॉफ़ीज़ कितनी है, एट। तो हम थ्री के बाद क्या आता है, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, एट। अब हमारे पास कितनी फिंगर्स खड़ी हो गई, ये देखिए one two three four five. तो एट में से आप थ्री माइनस करेंगे तो आपका क्या आएगा, फाइव। इस तरह से भी करिए, और अगर ऐसे भी करेंगे तो वही आएगा आंसर। देखिए one two three four five six seven eight, eight finger हमने खड़ी करी, इसमें से थ्री टॉफ़ीज़ हमने खा ली, तो वन टू थ्री, हम थ्री फिंगर डाउन कर देते हैं। अब हमारे पास कितना बचा, one two three four five, तो हमारा आंसर क्या आ गया, फाइव। फोर नंबर डालें। Now six eight minus four three, देखिए फिर वही है, एट में से आपने थ्री माइनस करना है, तो आपने कितनी टॉफ़ीज़ खा ली है, अभी मैंने आ-, आपको ये डिजिट आगे भी बताई, तो एट में से आपने थ्री माइनस करना है, तो आपने पास कितनी टॉफ़ीज़ थी, एट टॉफ़ीज़ थी, और ये आपने कितनी खा ली है, थ्री टॉफ़ीज़ खा ली है। तो आप क्या करेंगे, थ्री के बाद काउंट करना स्टार्ट करेंगे, थ्री के बाद के नंबर से काउंट करेंगे कहाँ तक, एट नंबर तक, ठीक है। तो थ्री के बाद हमारा आता है फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, एट। अभी हमारी टोटल फिंगर्स कितनी खड़ी हो गई, देखिए काउंट करिए, one two three four five, तो हम क्या लिख देंगे यहाँ पर, फाइव। और अगर उसको आप वैसे भी करें तो फोर फिंगर खड़ी करिए, देखिए one two three four five six seven eight, हमने एट फिंगर खड़ी कर ली, इसमें से थ्री टॉफ़ीज़ हमने खा ली, वन टू थ्री, तो हमने खा ली। अब हमारे पास टोटल कितनी बची, one two three four five, तो हमने लिखते हैं यहाँ पर फाइव। नेक्स्ट है आपका सिक्स माइनस फोर, यानी आपके पास कितनी टॉफ़ीज़ थी, सिक्स टॉफ़ीज़ थी और आपने फोर खा ली, ठीक है, फोर आपने खा ली, तो अब आपके पास कितना बचा, सिक्स थी आपके पास, फोर आपने खा ली, तो आप कितनी फिंगर्स खड़ी करेंगे, six, one two three four five six, इसमें से आपने फोर खा ली तो फोर हमने बंद कर दी, अब हमारे पास कितनी बची, टू। ऐसे भी कर सकते हैं, या टू के बाद आप फोर के बाद आप टू सिक्स तक काउंट करिए तो फाइव सिक्स, तो फिर भी हमारा क्या आता है, टू।
Now four five minus three minus two. अब देखो, अब आपके पास फाइव टॉफ़ीज़ थी, आपने थ्री खा ली तो फाइव फिंगर खड़ी करिए, देखिए one two three four five इसमें से आपने कितनी टॉफ़ीज़ खा ली? वन टू थ्री तो हमने ये फिंगर बंद कर ली, अब हमारे पास कितनी बची? वन टू तो आप यहाँ पर क्या लिखेंगे? टू अब आपके पास कितनी टॉफ़ीज़ थी? फोर तो आप कितनी फिंगर खड़ी करेंगे? Four one two three four और कितनी आपने खा ली उसमें से? टू तो आप two finger one two count करिए, उन्हें बंद कर दीजिए। अब आपके पास कितनी बची? वन टू नेक्स्ट है। अब है सिक्स माइनस थ्री तो आपके पास कितनी टॉफ़ीज़ थी? सिक्स टॉफ़ीज़ थी, आपने उसमें से थ्री खा ली। तो देखिए, अब आपके, आपने कितनी टॉफ़ीज़ खा ली? सिक्स में से थ्री टॉफ़ीज़ खा ली ना। तो अब आप थ्री के अगला नंबर कौन सा आता है? थ्री के बाद क्या आता है हमारा? फोर। तो उस, वहाँ से आप कहाँ तक काउंट करेंगे? सिक्स तक, ठीक है। तो फोर, फाइव, सिक्स, तो आपकी कितनी फिंगर्स खड़ी हो रही है? वन, टू, थ्री। तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पर? थ्री। इसी तरह से अब आपकी सेवन माइनस फाइव है, यानी आपके पास सेवन टॉफ़ीज़ थी और आपने फाइव खा ली, तो फाइव के बाद आप फिर क्या करेंगे? काउंट करेंगे कहाँ तक? सेवन तक। तो फाइव के बाद क्या आता है हमारा? सिक्स, सेवन। तो हमारी फिर अब इनको काउंट कर लीजिए कितना? वन, टू। तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पर? टू, ठीक है। ओके, टू माइनस वन, यानी टू में से आप वन माइनस करोगे तो कितना आएगा आपका? देखो टू टॉफ़ीज़ थी आपके पास, वन आपने खा ली तो आपके पास क्या बचा? वन, ठीक है। और देखो थ्री माइनस आपने ज़ीरो करना है, तो मैंने आपको बताया था आप किसी भी डिजिट से अगर ज़ीरो को माइनस करोगे तो हमारा वही डिजिट उतर जाएगी। तो आपके पास थ्री टॉफ़ीज़ थी, आपने थ्री में से ज़ीरो को वो करोगे तो हमारा क्या आएगा? थ्री उतर जाएगा, क्योंकि आपने थ्री टॉफ़ीज़ थी, आपने कुछ नहीं खाई, सिर्फ आपके पास क्या थी? आपके पास थ्री थी, ना आपने खाई ना किसी को दी, ना आप ना आपको आपको किसने दी, तो यहाँ पर थ्री आ जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट है नाइन नंबर। अब देखो, अब आपके पास कितनी टॉफ़ीज़ थी? एट टॉफ़ीज़ थी, आपने उसमें से सेवन खा ली, ठीक है। तो आपके पास कितना बचा? एट टॉफ़ीज़ थी। देखिए एट फिंगर खड़ी करिए, one two three four five six seven eight, eight थी ना, आपने उसमें से कितनी खा ली? सेवन खा ली। तो one two three four five six seven, तो सेवन फिंगर हमने किन के बंद कर ली। हमारे पास कितनी टॉफ़ी बची? ओनली वन। अब देखो, आपके पास थ्री टॉफ़ीज़ थी, आपने थ्री की थ्री खा ली। जैसे थ्री टॉफ़ीज़ थी आपके पास, आपने तीनों की तीन खा ली, तो आपके पास क्या बचा? Zero. Nine minus four, nine minus three. तो देखो अब आपके पास कितनी टॉफ़ीज़ थी? देखिए नाइन टॉफ़ीज़ थी, आपने उसमें से कितनी खा ली? फोर आपने खा ली, ठीक है। तो फोर के आगे काउंट करिए कहाँ तक? नाइन तक, नाइन डिजिट तक आप काउंट करिए फोर के आगे, यानी फोर के बाद हमारा क्या आता है? Five six seven eight nine, ठीक है। तो आपने काउंट कर लिया, तो आपके पास टोटल कितनी फिंगर खड़ी होगी? देखिए one two three four five, ठीक है। तो कितनी फिंगर्स खड़ी हो गई आपके पास? One two three four five. तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पर? फाइव। और अगर आप इसको वैसे भी करेंगे तो आप नाइन फिंगर खड़ी करिए, देखिए नाइन फिंगर ये हो गई आपकी, काउंट करिए one two three four five six seven eight nine. इसमें से आपने फोर टॉफ़ीज़ खा ली, तो फोर टॉफ़ीज़ बंद कर दीजिए। अब आपके पास कितनी फिंगर पड़ी? One two three four five, तो यहाँ पर लिख दीजिए फाइव। इसी तरह से अब आपका नाइन माइनस थ्री है, तो पहले तो उसी मेथड से करिए जो मैं आपको अभी बता रही हूँ। थ्री के बाद आप थ्री के बाद जो नंबर आता है वहाँ से काउंट करेंगे जहाँ तक हमारी टोटल टॉफ़ीज़ है, यानी हमारी टोटल टॉफ़ीज़ कितनी है? नाइन तक। तो थ्री के बाद आप आफ्टर थ्री हमारा क्या आता है? फोर, तो वहाँ से आप काउंट करेंगे नाइन नंबर तक। तो थ्री के बाद हमारा क्या है? Four five six seven eight nine, ठीक है। तो अब हमारा हमारे कितने आए, कितनी फिंगर, कितने बची, कितनी fingers? One two three four five six. तो आप यहाँ पर क्या लिखेंगे? सिक्स। और आप अगर वैसे भी करना चाहें तो आप नाइन फिंगर खड़ी करिए, देखिए नाइन फिंगर खड़ी करिए, ये one two three four five six seven eight nine, nine में से सिक्स को आप, थ्री को आप डाउन कर दीजिए, ठीक है। अब आपके पास टोटल कितना बचा? One two three four five six, तो हमने लिख दिया यहाँ पर सिक्स।
अब देखो नाइन में से आप, आपके पास नाइन टॉफ़ीज़ थी ना, आपने नाइन किसी को दी, उसमें से एक ना ही खुद खाई, तो आपके पास कितनी बची रही? नाइन की नाइन बची रहेंगी। ठीक है, ज़ीरो हम अगर किसी उसमें से माइनस करेंगे तो हमारा वही नंबर आ जाएगा। इसी तरह से सेवन माइनस थ्री, अब इसको वैसी मेथड से करिए। देखिए आपके पास कितनी टॉफ़ीज़ थी, सेवन थी, और आपने कितनी कितनी खा ली, थ्री खा ली। तो थ्री के बाद आप काउंट करिए कहाँ तक, सेवन के, सेवन तक। तो थ्री के बाद हमारा क्या आता है, फोर फाइव सिक्स सेवन। ठीक है, तो हमारे कितनी फिंगर्स खड़ी हो गई, काउंट करिए इन्हें, वन टू थ्री फोर। तो आप यहाँ पर क्या लिखेंगे, फोर। नेक्स्ट है एट एट वन टू। तो एट माइनस वन यानी आपके पास एट टॉफ़ीज़ थी, आपने उसमें से एक खा ली। तो आप देखिए एट टॉफ़ीज़ थी और एक आपने खा ली, तो एक के बाद यानी वन नम, वन नंबर के बाद आप काउंट करिए कहाँ तक, एट नंबर तक। तो वन के बाद हमारा क्या आता है, two three four five six seven eight. अब आप पूरी फिंगर्स काउंट करिए कितनी होगी, one two three four five six seven. तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पर, सेवन। और आप इसको वैसे भी कर सकते हैं, देखिए एट फिंगर खड़ी करिए और वन टॉफ़ीज़ आपने खा ली, तो वन फिंगर बंद करिए, तो आप काउंट करिए one two three four five six seven. तो आपने लिखा है यहाँ पर सेवन। अब है आपका एट माइनस टू, यानी आपके पास एट टॉफ़ीज़ थी, आपने टू खा ली। तो पहले हम इसको उसी मेथड से करेंगे, आप टू के बाद काउंट करना स्टार्ट करेंगे कहाँ तक, थ्री तक। तो टू के बाद हमारा क्या आता है, सॉरी टू के बाद आप कहाँ तक काउंट करेंगे, एट तक। तो टू के बाद हमारा क्या आता है, थ्री। तो three four five six seven eight. अब इसे काउंट करिए, one two three four five six. तो आपका यहाँ पर क्या आंसर आया, सिक्स। नेक्स्ट है टू फाइव। अब देखो आपके पास फाइव टॉफ़ीज़ थी, आपने उसमें से फोर खा ली, यानी फाइव टॉफ़ीज़ थी, आपने फोर खा ली, तो फोर फिंगर हमने बंद कर दी। अब आपके पास क्या बचा, वन। तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पर, वन। और आपके पास टू टॉफ़ीज़ थी, आपने टू की टू खा ली, अब आपके पास क्या बचा, ज़ीरो। अब है हमारा नेक्स्ट है Four eight three eight. तो देखो एट टॉफ़ीज़ थी आपने, आपके पास आपने एट की एट खा ली तो आपके पास क्या बचा? ज़ीरो। इसी तरह से आपके पास फोर टॉफ़ीज़ थी, आपने थ्री खा ली तो फोर फिंगर खड़ी करिए। वन टू थ्री फोर, आपने उसमें से थ्री खा ली, वन टू थ्री, तो आपके पास क्या बचा? वन। इसी तरह से अब आपका है सिक्स एट फोर टू। अब आपके पास एट टॉफ़ीज़ थी, आपने उसमें से फोर खा ली, तो एट टॉफ़ीज़ थी, आपने फोर खा ली, तो एट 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 फिंगर्स खड़ी करिए, one two three four five six seven eight. उसके बाद आपने फोर टॉफ़ीज़ खा ली, वन टू थ्री फोर, तो काउंट करके बंद कर दीजिए। अब आपके पास कितना बचा? वन टू थ्री फोर, तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पर? फोर। इसी तरह आपके पास सिक्स टॉफ़ीज़ थी, आपने टू खा ली, तो सिक्स फिंगर खड़ी करिए, सिक्स फिंगर ये है, टू आपने खा ली, टू बंद कर दीजिए, तो आपके पास कितना बचा? वन टू थ्री फोर, तो आप लिखेंगे यहाँ पर फोर। तो ये आपके Subtraction, ये जो मैंने भी कराए हैं, इन्हें आप अपनी फेयर कॉपी में करेंगे, ठीक है। तो आपको आया समझ में? तो Subtraction मीन्स होता है घटना, ठीक है। तो इस तरह से आप करेंगे, वन टू थ्री, इस तरह से आप करते जाएंगे, okay, in neat and clean handwriting, okay. So thank you and have a nice day.